चुप रहना यानि मौन रहना जो लोग ज्यादा चुप रहते हैं, वह लोग अपने भीतर के असीम शक्तियां को समझ पाते हैं। गौतम बुद्ध के अनुसार मौन की शक्ति इतनी ज्यादा है कि वह हमारे अंदर के सारे के सारे तनाव, सारी की सारी चिंता और भै को खत्म कर देता है और लोगों के बीच हमें एक होशियार और आकर्षित मनुष्य बना देता है। एक बार गौतम बुध अपने आश्रम में अपने सभी शिश्यों को शिक्षा दे रहे थे कि दुनिया की सबसे तेज जुड़ी हमारी जबान है। और दुनिया के सबसे खतरनाक हथियार हमारे शब्द है जो बिना किसी का खून बहाए लोगों को अंदर ही अंदर मार सकते हैं। हमारे शब्द हमारी ताकत हो सकते हैं उसी के साथ लेकिन यह हमारी सबसे बड़ी कमजोरी भी हो सकते हैं। अगर हमें नहीं पता कि कब कहा और क्या और कितना बोलना है, यदि हम सही समय पर सही इरादे के साथ सही शब्दों का प्रयोग करते हैं, तो ये हमें एक सफल व्यक्ति बनाता है, लेकिन अगर हम सही समय पर सही इरादे से सही शब्दों का इस्तिमाल नहीं करते, तो ये हमार जीवन को नर्क से बत्तर बना सकता है तो दोस्तों आज की स्टोरी के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ कि चुप रहकर कैसे हम अपने जीवन को बदल सकते हैं आपको चुप रहने की शक्ती का एहसास इस वीडियो में होने वाला है विडियो शुरू करने से पहले कमेंट बॉक्स में नमो बुद्धाय लिखकर विडियो को लाइक जरूर करें तो चलिए शुरू करते हैं इस कहानी को जापान में एक बहुत ही प्रसिध बौध भिक्षु रहा करते थे उनका नाम रिसाई था रिसाई अकेले रहते थे दुनिया के शोर शराबे से दूर जंगल में वो रहते थे और वो बड़े ही ध्यान ही और प्रभुभक्त व्यक्ती थे इसलिए वह कूरे जापान में बहुत अधिक प्रसिध थे एक दिन एक राजकुमारी साई के पास आया और बोला ये प्रिय भिक्षूप मैं हमेशा थका हुआ निराश और परेशान महसूस करता हूँ मेरा मन बहुत अशान्त रहता है हालांकि मेरे पास सब कुछ है दौलत शोहरत सुख सुविधाएं जो हर व्यक्ती चाहता है या पानी की इच्छा करता है लेकिन किर भी मेरे अंदर इतनी अशान्ती और चिंता क्यों है रिसाई ने उसकी बात बहुत ही ध्यानपूर्वक सुनी और कुछ सोचने के बाद कहा तुम इस प्रशन का उत्तर जानते हो बस तुमने कभी इस प्रशन को हल करने की कोशिश नहीं की है रिसाई ने आगे कहा मैं एक रिसर्च करना चाहता हूँ क्या तुम मेरा साथ उसमें दोगे इस रिसर्च के बाद तुम्हारे जीवन में किसी भी तरह की अशान्ती और चिंता नहीं रहेंगी ये बाते सुनकर राजकुमार बहुत हैरान था उसने रिसाई से कहा बताईए मुझे क्या करना होगा अपने मन की शान्ती के लिए मैं कुछ भी करने को तयार हूँ राजकुमार की इन ही बातों को सुनकर भिक्षु ने कहा तो फिर आप अगले पंदरह दिन के लिए मेरे आश्रम में रहोगे और एक सामान्य व्यक्ती की तरह अपना जीवन व्यतीत करोगे और इन पंदरह दिनों में तुम अकेले और चुपचाप रहोगे जितना हो सके कम बोलोगे राजकुमार उस भिक्षु की बाते सुनकर सहमत हो गया पहले दिन राजकुमार को लगा कि उसका मन सामान्य से अधिक अशांत और विचलित है उसके मन में तरह तरह के विचार आ रही हैं थे और वह आम लोगों की तरह जीवन जीने में असहज महसूस कर रहा है उसे अंदर से बोलने की इच्छा हो रही थी लेकिन वह चुपचाप रहा उसके मुह से एक भी शब्द नहीं निकला बस वह चुपचाप बैठा रहता लेकिन रात होते होते उसे अंदर ही अंदर शांती का अनुभव होने लगा उसके लिए यह अनुभव अजीब था वो खुद से पूच रहा था कि वह अंदर ही अंदर इतना खुश क्यों है और उसकी आंतरिक बेचैनी और चिंता कम क्यों होने लगी है अगले दिन राजकुमार अकेला चुपचाप बैठा रहा और वह प्रकृती को निहार रहा वह पौधों को फूलों को आकाश में उड़ रहे पक्षियों को वह अपने जीवन में पहली बार यह अध्भुत द्रिश महसूस कर रहा था कि उसके पास कितनी सुन्दरता है वह दिन भर प्रकृती की सुन्दरता को निहारता रहता और उसकी ताजगी को महसूस करता रहता इसी तरह से दस दिन बीत गए और उसके मन की सारी बेचैनी, सारी हलचल, सारी उथल-पुथल और सारा तनाव गायब हो गया ज्यारवे दिन की सुबह राजकुमार फिर से एकांत में बैठ गया और कुछ ही मिंटों में उसकी आखें अपने आप बंध हो गई और वह गहरे ध्यान में चला गया वो पूरे दिन वही पर आखें बंध करके बैठा रहा और गहरे ध्यान में डूबा रहा ना कोई शब्द ना कोई चिंता राजकुमार भीतर से असीम शांती और आनन से भर गया राजकुमार अपने बाकी के चार दिन इसी तरह गहरे ध्यान में व्यतीत करने के बाद 15 दिन बाद रिसाई के सामने प्रस्तुत हुआ और रिसाई को प्रणाम करके बोला प्रिय भिख्शु मुझे उत्तर मिल गया कि मेरे मन में इतनी उठल पुथल और चिंता क्यों थी मैं जान गया कि मेरा मन इतना शांत और विचलिप क्यों था मुझा था रिसाई मुस्कुराते हुए पूछा बताओ क्या उत्तर मिला तुम्हें? और फिर उन्ही के बारे में अकेले में सोचता रहता और ज्यादातर समय नकारात्मक ही सोचता रहता। इस तरह मैं बस अपना समय बरबाद कर रहा था। ज्यादा बोलने और नकारात्मक सोचने की वजह से मेरा मन अशांत और बेचैन हो गया था और इसी वजह से मैं किसी भी काम को ठीक से नहीं कर पा रहा था जिसकी वजह से मैं हर काम में अस्फल होने लगा और फिर इन ही लगातार मिलने वाली अस्फलताओं की वजह से ही मैं और भी उदास और चिर्चिडा हो गया इन ही सभी चीजों की वजह से मेरा जीवन नश्ट हो रहा था लेकिन यहाँ पर बिताय हुए 15 दिन मेरे लिए पूरी तरह से अलग थे मुझे कुछ अलग ही एहसास यहाँ पर हो रहा था अब मुझे ऐसा लग रहा है मैं अपना जीवन पूरी तरह से जी रहा हूँ लेकिन इससे पहले मैं अपना जीवन गलत तरीके से जी रहा था और मैंने यह भी सीखा कि हमें सिर्फ ध्यान करने की जरूरत नहीं है ध्यान अपने आप होता है जब हम शांत और मौन होते हैं ध्यान के पिछले कुछ दिनों के दौरान मैंने जो पहली चीज सीखी वह यहा है कि मनुष्य के जीवन की सबसे महत्वपूर्ण चीज स्वयं को जानना ही है यह सुनकर रिसाई ने कहा सिर्फ तुम ही नहीं दुनिया में ज्यादातर लोग जरूरत से ज्यादा बोलते हैं आज भी लोग ज्यादातर समय केवल एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए ही बोलते हैं कुछ लोग ना चाहते हुए भी बाते करते हैं और अपना जीवन बरबात कर लेते हैं रिसाई ने राजकुमार को चुप रहने का महत्व समझाते हुए कहा एक बार गौतम बुद्ध से उनके शिशों ने पूछा प्रे बुद्ध आप ज्यादा तर समय चुप क्यों रहते हैं बुद्ध ने कहा क्यों की चुप रहने से व्यक्ति अंदर से अनन्थ शांती की गहरायों में होता है मौन अपने भीतर उतरने की पहली सी ही है मौन के बिना स्वया को जानना असंभव है स्वय को जानने और समझने का पहला नियम है कि मौन हो जाओ, उतना ही बोलो जितना अत्यंत आवश्यक हो, बेफिजूल की बातें करना छोड़ दो, तुम अचानक पाऊगे की 90% से भी ज्यादातर लोग ग्यर्थी ज्यादा बोलकर अपना समय बर्बाद कर रही हैं, ना बोल जगरे फसाद कम हो जाएंगे, उपदरव कम हो जाएंगे, अगर लोग थोड़ा चुप रहना सीख लिए संसार की बहुत सारी समस्याएं हैं, बहुत सारा उपदरव सिर्फ बोलने से पैदा होते हैं, सारी बात मौन सीखने की है, जब तुम नहीं बोलते तब तुम एकां होने की कला जान लेता है, एकांत में तो आदमी स्वर्ग में है, दूसरे की उपस्थिती ही बेचैनी पैदा करती है, पहले तुम्हें चुप रहने की शक्ती को धारन करना होगा, इससे तुम अधिक्तर उर्जा को बचा लोगे और फिर इस स्थिती में पहुँच जाओग जाजगी महसूस होगी क्योंकि तुम्हारे अंदर ही जीवन का वो स्त्रोक छिपा हुआ है, और पलट कर कुटिया से बाहर चला गया, उसे चुप रहना बहुत आसान लग रहा था, उसने एक दिन तो जैसे तैसे चुप रह कर काट लिया, लेकिन दूसरे दिन से उसके मन म ना बोलने का बोच बढ़ने लगा, तीसरे दिन उसे भारीपन महसूस होने लगा, और चौथे दिन उसके अंदर एक अजीव सी बेचैनी होने लगी क्योंकि आसपास आश्रम के सभी शिश्य एक दूसरे से बातें कर रहे थे, वह भी अपना पक्ष उनके सामने रखना चा पीके से कुछ दिन और बीते और वह शिश्य बीमार पड़ी एच गया, उसका सिर्फ फटा जा रहा था, उसका खाने पीने तक का मन नहीं कर रहा था, वह सिर्फ बोलना चाहता था, वह गुरु के पास गया और उनके सामने बैठकर लिखकर उन्हे बताया, गुरुदेव म मैं बोलना चाहता हूं बिना बोले मुझे सांस नहीं आ रही, मेरा दम घुटा जा रहा है, मैं अंदर ही अंदर पागल हुआ जा रहा हूं, मैं क्या करूँ? संकल्प तोर दू क्या? ये पढ़कर गुरु मुस्कुराए और बोले संकल्प तो तोरने के लिए ही होते हैं, लेकिन जो अपने संकल्प को पूरा कर लेता है, वही अपनी आंतरिक शक्ती को बढ़ाता है और जो अपनी आंतरिक शक्ती को बढ़ा लेता है, वह समाज और जागरती की राह पर आगे भी आज जाता है। कर अपनी पुरानी दिन चर्या पर वापस जा सकते हो। लेकिन याद रहे अगर आज तुम इस छोटे से संकल्प को नहीं संभाल पा रहे तो तुम अपनी बाकी की पूरी जिंदगी को कैसे संभाल सकोगे। बाकी फैसला पूरी तरह से तुम्हारे हाथों में है। गुरु की यह बात और शिश्य के दिल में चोट कर गई। वह बिना कुछ बोले वहाँ से वापस चला गया और खुद को अपनी कुटिया में बंद कर लिया। वह केवल अपने जरूरी कामों के लिए ही कुटिया से बाहर निकलता। बाकी सारे समय कुटिया के अंदर ही बैठा रहता। 15 दिन बीत चुके थे और आश्रम के लगभग सभी शिश्यों का संकल्प अब तक तूट चुका था, लेकिन उसका संकल्प अभी भी जारी था। संकल्प लेने के बाद से अब तक उसने एक शब्द भी नहीं बोला था। सारा आश्रम हैरान था कि इतना बोलने वाला इंसान चुप कैसे हो गया। 15 दिन बीतने के बाद वो दोबारा अपने गुरु के पास गया और लिखकर बताया है गुरुदेव मैं बाहर से तो चुप हूँ लेकिन मेरे भीतर बहुत सी इतना मौन हूँ भीतर से उतने ही शोर शरावे से भरा हुआ हूँ क्या इस तरह से मेरा संकल्प अभी भी जारी है। शिष्य गुरु को प्रणाम कर वहां से चला जाता है और सुभा होते ही अपनी कुटिया छोड़कर जंगल की तरफ चला जाता है। कई दिन बीट जाते हैं संकल्प का समय भी पूरा हो जाता है। लेकिन शिष्य लोट कर नहीं आया। आश्रम में सभी को डर था कि कहीं जंगली जानवर ने उसे खाना लिया हो। इस बीच उसे ढूंडने की बहुत कोशिश की गई लेकिन वह कहीं नहीं मिला। सभी गुरु भायों ने मान लिया था कि जंगली जानवरों ने उसे अपना शिकार बना लिया है। लेकिन गुरु को ऐसा नहीं लगता था। एक दिन आश्रम का एक अन्य शिश्य गुरु के पास आया और बोला गुरु देव हमारे उस अधिक बोलने वाले भाई के साथ क्या हुआ होगा। क्या जानवर ने उसे मार दिया होगा। गुरु ने कहा हो सकता है कि जानवरों ने उसे अपना शिकार बना लिया हो लेकिन उसके न लोटने की एक दूसरी वजह भी हो सकती है शायद उसे वहां मिल गया है जिसके लिए भग गया था फिर शिष्य ने पूछा गुरु देव क्या ज्यादा बोलना इतना हानिकारक होता है गुरु ने कहा इंसान के जीवन के बहुत सारे दुखों में से एक दुखी ये भी है कि वह कभी चुप नहीं रह सकता हमेशा कुछ ना कुछ बोलता ही रहता है सिर्फ हमारे बोलने के कारण हमारे आधे से ज्यादा दुख पैदा होते हैं परिवार के अधिकतर जगडों की वजए हमारा बिंतलब बोलना ही होता है हम मेंसे कोई भी चुप नहीं रहना चाहता हम बस सामने वाले को सुना देना चाहते जो भी हमारे मन में है सब निकाल कर उसके मन में बैठा देना चाहते हैं उसे समझा देना चाहते हैं कि देख तु गलत है और मैं सही और इस तरीके से सब एक दूसरे की सरदर्धी गली बातों को ग्रहन कर रही है इस तरीके से सुनने और सुनाने का यह काम जिन्दगी भर चलता रहता है लेकिन इस नासमजी में हम अपना समय, अपना जीवन, अपनी समझ और सबसे महत्वपूर्ण वकीमती पल जो जिये जासते हैं जिनको अनुभव किया जा सकता है, जिनमें आनंद को प्राप्त किया जा सकता है, ये सब खोदेटे हैं, लेकिन इसके बदले हमें मिलता क्या है? कुछ नहीं सब व्यर्थ और बरबाद हो जाता है इस पागलपन में हमने क्या खोदिया, इसका एहसास केवल कुछ ही लोगों को हुपाता है बाकी लोग जैसे उन्हें अपने आने का पता नहीं, वैसे ही उन्हें अपने जाने का भी पता नहीं चल पाता शिश्य ने कहा तो फिर इसका समाधान क्या है? गुरु ने कहा पूरी जागरूपता के साथ अपने विचारों को देखना यही एक मात्र तरीका है सारी मानसिक समस्याओं का वर्तमान में रहकर चिंतन करना पूरी जागरूपता के साथ अपना काम करना जिंदगी में चमतकारिक बगलाव ला देता है उसके बाद वह शिष्य गुरु से अपने प्रशनों का उत्तर पाकर उनको प्रणाम करके वहां से चला गया उस शिष्य को आश्रम छोड़ कर गए हुए तीन महीने का समय बीच चुका था लेकिन उसकी कोई खबर न थी अब तक तो सभी गुरु भाईयों ने भी उसके वापस लोटने की उम्मीद छोड़ दिये चदी थी लेकिन एक दिन वह आश्रम लोट आता है उसे देखकर सभी के आश्चर्य और खुशी का ठिकाना न रहा लेकिन अब वह वह नहीं था जो यहां से गया था वह कुछ और ही बनकर वापस आया था उसके अंदर एक गजब का बदलाव महसूस किया जा सकता था उसके चहरे पर एक गजब का ठहराव और आखों में बनी शांती थी आश्रम में आते ही सभी गुरु भाईयों ने उसे चारों तरफ से घेर लिया और बाते करने लग गई वह भी अपने गुरु भाईयों से बाते करने लगा उससे बात करने वाले सभी ने यह अनुभव किया कि अब वह पहले जैसा उतावला और बातूनी नहीं रह गया था उसके मुह से एक-एक शब्द बहुत ही सुलजे हुए और मधुर्ता के साथ निकल रहे थे थोड़ी देर तक गुरु भाईयों से बात करने के बाद वह सीधा गुरु की तरफ चला गया उसने गुरु के चरंच हुए और कहा गुरुदेव क्या मैं अब भी मौन हूँ? क्या आप भी मेरा संकल्प जारी है? गुरु ने कुछ देर तक शिश्य की आखों में पटी ध्यान से देखा और कहा हाँ तुम अब भी मौन हो तुम्हारे मुह से एक भी शब्द निकल नहीं रहा और तुम्हारा संकल्प अभी भी जारी है शिश्य ने कहा गुरु देव जब मैं आश्रम से गया तो मैं मुह से तो चुप था लेकिन मेरे अंदर बहुत सी आवाजे थी मन में बहुत से प्रश्ण थे और वह बंद नहीं हो रहे थे तुम्हें जंगल में चला गया इस उम्मीद से कि वहां मुझे शांती मिलेगी और मेरे मन की बखबख कम हो जाएगी लेकिन मैं जितना एकांत में जाता गया मेरे अंदर की आवाज उतनी ही तेज होती गई दोस्तों को और गुरु भाईयों को बुरा भला कहता था उस समय मुझे लगता था कि मैं सही कह रहा हूँ जब मैं गुरु भाईयों की एक दूसरे से चुगली करता था और उनका मजाक बना था, तब भी मुझे यही लगता था कि मैं उनसे बहतर हो और मैं सही कर रहा हूँ. लेकिन उस दिन मैंने पहली बार महसूस किया कि मैं कितना गलत बोलता था. काफी दिनों तक यह आवाजे यह शिकायते मेरे अंदर चलती रही, लेकिन धीरे धीरे करके एक दिन ये सारी आवाजे मेरे अंदर से समाप्थ हो गई. अब मैं भीतर से भी मौन हो गया, उस घने जंगल में बाहर से कोई बोलने वाला था नहीं, और भीतर कोई आवाज बची ही नहीं थी, और मैं उस दिन पहली बार मौन का सही अर्थ समझा, मेरे चारों तरफ बहुत शांती थी, हालांकि अभी भी कुछ आवाजे आ रही थी जो पहले भी आती थी, लेकिन मैं उन्हें सुन नहीं पाता था, पर अब वह सभी आवाजे मुझे सपश्ट रूप से सुनाई दे रही थी, हवा के चलने की आवाज, चिडियों के चहकने की आवाज, और पानी के बहने की आवाज, ये सभी आवाजे मैंने पहली बार पू शब्द निकाला, मैं चिल्ला या की इश्वर ये कैसी शांती है, सभी कुछ कितना शांत क्यों है, ऐसा क्या हो गया, लेकिन मेरे चिल्लाने के बाद भी शांती भंग नहीं हुई, सब कुछ पहले जितना ही शांत था, बाहर भी और भीतर भी खेल गुरुदेव मैंने अप से बात की, मैं बोल रहा हूँ, मैं चर रहा हूँ, मैं सब कुछ देख रहा हूँ, लेकिन मैं अपने भीतर एक दम एकांत में हूँ, मौन में हूँ, भीर बैच में होता हूँ, तब भी भीतर से अकेला एकांत में होता हूँ, जब मैं खुद मैं भी शुर करना चाहता अब सब दिखाई पड़ी रहने लगा है, सब सुनाई पड़ी ढहने लगा है गुरु ने कहा जब तक हम बाहर की तरफ बोलते रहेंगे, भीतर अशान्ती ही रहेंगी लेकिन जीस दिन हम भीतर की तरफ मुद्दा जाएंगे, तब हमारे मुह से कुछ भी निकलेगा खर तरफ में ज़रूरत है? उससे कहीं ज्यादा बोलते हैं हम सामने वाले को सुनना नहीं चाहते बलकि उसकी बोलती बंद कर देना चाहते हैं उसे समझा देना चाहते हैं कि मैं कौन हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ? और यही हमारी जिन्दगी का मकसद बन कर रह जाता है हमारी सारी उर्जा व्यर्थ के बोलने में बर्बाद होती रहती है ऐसे ही समाज में लोगों का जीवन दुखों से भर जाता है जो हमेशा एक दूसरे को सुनाने में लगे रहते है कभी एक दूसरे को सुनना नहीं चाहते, समझना नहीं चाहते और चुप रहना तो उन्होंने कभी सीखा ही नहीं, क्योंकि चुप रहना उन्हें छोटा महसूस करवाता है दुनिया की सभी लडाईयों का कारण हमारा बोलना ही है, इसलिए हमें सिर्फ उतना ही बोलना चाहिए जितना जरूरी हो क्योंकि व्यर्थ का बोलना उर्जा को नश्ट करना है और ये बोलना ही हमें कभी अपने भीतर की ओर लोटने नहीं देता क्योंकि ये हमें बाहर की ओर खींच कर रखता है और बाहर है ही क्या इस संसार के अलावा लेकिन अगर अपने भीतर के संसार की ओर मोरना है तो इस मूँ को बंध ही रखना चाहिए इसलिए जीतने भी बुद्ध हुए आत्मग्यानी हुए वह सभी एकांत की और भागे ताकी उन्हें ज्यादा ना बोलना ज्यादा सुनना ना पार डी वह एकांत में रहें और शांत रहें इसलिए आसानी से भीतर की यात्रा कर पाए लेकिन अगर कोई चाहे तो इस संसार में रहकर भी एकांत में रह सकता है शांत रह सकता है लेकिन इसके लिए उन्हें अपनी उर्जा बचानी होगी जिसे वह अब तक अपने व्यर्थ के शब्दों में बरबाद कर रहे थे दोस्तों इस कहानी की सीख यही है कि व्यर्थ का बोलना उर्जा को नश्ट करना है ज्यादा और व्यर्थ बोलना ही हमें अपने भीतर की ओर लोटने नहीं देता क्योंकि यह हमें बाहर की ओर जुकाए रखता है और जिन्हें भीतर की यात्रा करनी है, उन्हें अपने मुह को बंध ही रखना चाहिए मुझे उम्मीद है कि आपको यह कहानी पसंद आई होगी और काफी कुछ सीखने को मिला होगा कहानी के बारे में अपने विचार आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं नमो बुद्धाए